और मित्रों, अब विदा, जस की तस रख दीनी चदरिया।
मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के तौर पर मोहन यादव ने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है। प्रधानमंत्री Narendra Modi, गृह मंत्री Amit Shah और भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा समेत 11 राज्यों के बीजेपी शासित मुख्यमंत्री के बीच बुधवार को भोपाल के मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में शपथ ग्रहण समारोह रखा गया, जिसमें मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के तौर पर मोहन यादव ने मुख्यमंत्री पद के लिए शपथ ली। इसके साथ ही राजेंद्र शुक्ला और जगदीश देवड़ा ने उप मुख्यमंत्री पद के लिए शपथ ली। पूरा शपथ ग्रहण समारोह करीब आध घंटे तक चला। शपथ ग्रहण समारोह समाप्त होने के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री मोहन यादव के साथ मध्य प्रदेश के कई मंत्रियों और नेताओं के साथ राजभवन में पहुंचकर चर्चा की। मोहन यादव के शपथ लेने के बाद ही शिवराज सिंह चौहान का काल अब समाप्त हो चुका है। शपथ ग्रहण समारोह के पूर्व पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पौधारोपण किया। इसी बीच उन्होंने पत्रकारों से वार्ता की और इसके साथ ही अब मुख्यमंत्री का एक आखिरी बयान जो सामने आया है वो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। शपथ ग्रहण समारोह के पहले पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने रोज की तरह पौधारोपण किया। इसके बाद पत्रकारों से बातचीत करने के दौरान उन्होंने एक वाक्य कहा जो कि अब सोशल मीडिया पर सुर्खियां बना हुआ है। शिवराज ने कहा था कि जस की तस धर दीनी चदरिया।
कार्यवाहक मुख्यमंत्री के रूप में मध्य प्रदेश की समृद्धि और विकास का पेड़ लगाया है और जनता के कल्याण का पेड़ लगाया है। मध्य प्रदेश की जनता सुखी रहे, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सब पर भगवान कृपा की वर्षा करते रहें। आज साढ़े ग्यारह बजे मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री जी शपथ लेंगे और मुझे पूरा विश्वास है वो मध्य प्रदेश की समृद्धि और विकास को और जनता के कल्याण को नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। उनको शुभकामनाएं। आज प्रधानमंत्री जी पधार रहे हैं, उनका हृदय से स्वागत, गृह मंत्री जी का स्वागत, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा जी का स्वागत। और मित्रों, अब विदा, जस की तस रख दीनी चदरिया।
आइए अब जानते हैं कि शिवराज ने पत्रकारों के बीच जो वाक्य कहा है कि जस की तस धर दीनी चदरिया, इसका वास्तविक अर्थ क्या है। यह कबीर दास जी का दोहा है। वे कहते हैं, दास कबीर जतन करी ओढ़ी, ज्यों की त्यों धर दीनी चदरिया। यानी बनाने वाले ने बड़े जतन और बड़े होश से इस शरीर को बनाया है, इसलिए इसको तुम जितना जाग कर जियोगे उतने ही बारीक और सूक्ष्म जीवन का अनुभव कर पाओगे। जितना सूक्ष्म अनुभव करोगे उतना ही ज्यादा जागोगे। तो शपथ ग्रहण समारोह के पहले जो शिवराज सिंह चौहान ने बयान दिया था कि जस की तस धर दीनी चदरिया, उसका अर्थ आप लोगों ने समझ लिया है। शिवराज के इस बयान को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए।